नमस्कार मैं होरिशाष आपका बहुत अश्वाद करता हूं जैसा का आप देख रहे हैं हम आपके लिए आज एन सी क्यू लेके आए हैं जो चैप्टर वन और चैप्टर टू से हैं सेफटी एंड फायर और मेजरेमेंट यह हमना दो चैप्टर कमबेट करा चुके हैं उन्हीं दो चैप्टरों के कुछ अब्जेक्टिव टाइप कुस्टन हैं जो आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं यहां से आपके लिए काफ़ी साहता मिलेगी तो आई हम पहला कुसें सुरू करते हैं कार्वोनेसियस फायर लकडी की आख को एक लास की आख कहते हैं इसे बजाने के लिए प्ल्योग किया जाता है तो वह हमारा असका अंसर जो है सोडा एसिट फायर एस्टिंग यूसर जो तो हमने इज़र दे रखा है कि कुश्चन नमबर दूसर हमारा तेलिय आग ओयल फायर को बी क्लास की आग कहते हैं यह आपको चानल लेना चाहिए कि बी क्लास की आग किस सिर्ड़ी में आती है यह तेल ओयल फायर की अंतरत आती है इसे बजाने के लिए प्रियोग किया जा यूशर जो कि आप यहां देख रहे हो फॉर्म फायर एस्टिंग यूशर गैस से आग गैस फायर गैस द्वारा लगी आपको ची क्लास की आग कहते हैं इसे बजाने के लिए प्रियोग किया जाता है ड्राइप आउडर जो हम आपके लिए ऑब्जेक्टिव थ्योरी वाले पार्ड में करा चुके हैं dry powder या सारे कुस्तन हम जो discuss करने जा रहे हैं यह हम आपके लिए हरे के कुस्तन ठीवरी वाली वीडियो में करा चुके हैं। और यह उसके objective हैं, अगर आपने वह वीडियो नहीं देख ही थे तो वह गया लेस्टिंग जाके देख सकते हो कुश्चन नमबर हमारा चौथा जो है विजली की आग एलेक्ट्रिक फायर विजली द्वारा लगी आगको डी क्लास की आग कहते हैं इसे बुचाने के लिए प्रियोग किया जाता है है एलोन एस्टिंग यूशर या सीटीसी फायर एस्टिंग यूशर यह हमने भी क्लास में कराई हुए हैं कुश्य नमबर पांचवा चेतावनी चिन वार्निंग साइन की आक्रति होती है वह होती है त्रुजाकार जो हम आपके लिए इस चिन के माद्धियम से यह सारे दिखा चुके हैं जो होती है इस टाइब के त्रुजाकार ठीक कुश्य नमबर हमारा छटा किस सुरच्च्चा चिन का आगार व्रगाकार होता है यह हुद त्म लागार पर नहीं होता है जो हमारा सूच्नन्द दर साता है कुश्य नमर साथ मारा विना हत्ते वाली रियति का प्रियोग करने से क्या प्रभाव पड़ेगा अगर आप विगर हत्ते वाली फाइल को यूज करोगे रियति को यूज करोगे चोड़ लग सकती है हाथ में कुश्य नमर आठ किसी मसीन उपकरण के वारे में ज्यान नहोतो उस पर कार करने को कहते हैं अज्यानता अगर आप किसी मसीन के वारे में जानकर नहीं हैं जानते नहीं हो तो उसको चलाना आपकी अज्यानता है वहाँ पर द्रोड़ना होने की संबावना अधिक रहेगी कुश्चन नमबर 9 आग में मेले होते हैं नीधन, ताप और ऑक्सिजन जो हम आपके लिए यह कुश्चन करा चुके हैं यह एक ट्रेंगल टाप का बनाता है जहां होपर एक तरफ इनन होता है एक तरफ ऑक्सिजन होता है और एक तरफ ताप होता है जब भी यह तीनों एक हाद मिलते हैं तो वहाँ पर आग उत्पन हो जाती यह एक रासानिक अभिक्रिया बना लेते हैं कुश्चन नमबर 10 किसी तेलियर फर्स को किसके द्वारा साफ करना चाहिए अगर आपके आसपास ओयल तेल विखर जाए तो आप उसको किस से साफ करोगे तो आपका सो डश्ट या रेत डाल कर ग्रैंडिंग करते समय आँखों की सुरच्छा के लिए प्रियोग करना चाहिए जब भी आप रक सो में ग्रैंडिंग कर रहे हो तो आपके आँखों की सुरच्छा के लिए सुरच्छा एनग का प्रियोग करना चाहिए जो कि आप जानते हो सुरच्छा एनग क्या होता है कुश्य नम्मर बारा एक जोलत वैद्दोत्तार के लिए निम्न में से कौन सा अगनिशामक उच्छित एजेंट है कारवन टेटरा किलोराइड यह है वैद्धुतार के लिए इलेक्ट्रिक फायर के अंतर का देहा आता है जो हाट टेटरा किलोराइड इसका सही आंसर होगा कोश्य नमत तेरा यद कार साला में कार करते समय दुरवड़ना हो जाए तो हमें क्या करना चाहिए दुरवड़ना की सूचना अपने अधिकारी को शिग्र दें और उसकी हेल्प करें चिपिंग करते समय ध्यान रखें कटिंग एज पर जब भी आप हैमर चीजल के द्वारा चिपिंग करते हो तो आपका जो ध्यान कटिंग एज पर होना चाहिए ऐसा नो हैमर से आप मस्रूम पर या चीजल के हेड पर चोट मार रहे हो कटिंग कहीं और लग रही है कुशन नम्मर पंद्रा मसीन पर कार करती समय यद वह खराब हो जाये तो मसीन का सुच तुरंद बंद कर दें मसीन का सुच तुरंद बंद करते हैं यद विजली की तारों पर लगी आपको बुझाया बुझाना हो तो CTC Fire Extinguisher का प्रयोग के जाता है जो हमारे Electric Fire के अंतरगत आती है सुरच्चा किते प्रकार्गी होती है यह जानना आपके लिए बहुत जरूरी है यह कुशन आपका बहुत इंपोडेंट है सुरच्छा किते प्रकारगी होती है वह तीन प्रकारगी होती है जो आप आँ देख रहे हो निजी सुरच्छा साधरन सुरच्छा और मशीन की सुरच्छा अब हमने कुशन आते हैं मेजरमेंट से इस्टेंडर रूल की अलतमांग होती है जो हमारी इस्ट्री रूल की लिस्ट काउंट होती है वह होती है 1.2 mm या 0.5 mm और इंचर होती है हमारी 1.64 इंच यह कुशन आपको याद कर लेना ही चाहिए यह कुशन आपसे पूचा ही जाएगा एकजाम में बहुत मोश्ट इंपूरेंट कुश्चन है आपका आईए साफ्ट पर की वेज चावी घाट की मारकिंग करने के लिए किस रूल का प्रयोकिया करेंगे जो हमारा की सूट रूल किसी वेलनाकार चौप या पायव पर उसके अक्षे के सावान अंतर रेखाएं खीचने के लिए किस रूल का प्रयोकिया जाता है वेवारा की सीट रूल कुश्चन नम्मरा चौथा अभयांतर की की गुनिया का साइज लिया जाता है हमने आपके लिए ट्राई उसकार पड़ाया था जो आपका इसी के ऊपर बेज़्ट है इस्टॉक के अंदरूनी सिरे से बलीड के अंतिम सिरे तक जैसे हम आपके लिए यह बना कर देखा दें यहां आपका मालू ट्यसक्वार है ट्राइस अरो यह आपका इस टोक के यह आपको बिलेड है को है सबस्की तक यहां से नमभाई जाए इस्टॉक के अंदरूनी सिरे पर एक अंटर कट लगा होता है जिसका उद्देश है जिसके लिए हमने आपके लिए जब वीडियो में ट्रैस्टॉप बना के दिखाया था तो उसके बारे में सारी चीज़ें बताई दी वर को इस्थान देने के लिए जब भी हम ट्रैस्टॉ के द्वारा किसी जोब की साथ वाली भुजा या समतलता को चेक करते हैं तो उसका वर होती है तो वह उसको इस्थान देने के लिए यूज किया चाता है कि कुशन नमबर छटा साधारण के लिवर का साइज लिया जाता है वारत जो के लिवर होता है उसका साइज कहां से कहा वर्किंग पॉइंट तक जो रिविट होती है उसका हमें सेंटर लेना है उसके बाद हमें नीचे उसके वर्किंग पॉइंट तक उसकी माप लेनी है किसके बारबर होता है यह होता हमारा यह अ मेश्च का बलेड बना होता है यह होता हमारा हाइब कारवन-a-steal या कारण स्टील स्टेंडर्ड इस्टील रूल बना होता है स्प्रंग स्टील का कुशन अमत 10 सैंटर हेड का प्रयोग किया जाता है जो एमारा वरणय वेल प्रडक्το रॉडक्तर भे सैंटर हेड होता है गोल जोब का केंद ग्यात करने के लिए लेत बैड की समतलता का निरिच्छड किया जाता है कास्ट आरन इस्टेंडर इस द्वारा म्रद्द स्पात के बने केलिवरों को किसने मुडने वट तूटने से बचाने के लिए किया जाता है उनके पॉइंटों पर केस हार्णिंग की जाती है जिससे के केलिवर के केसने मुड़ने वट तूटने से बच सके हैं कुशन नमत 13 इंसाइड केलिवर की डोनों टांग मुड़ी होती है आप के लिए हम यह बना के दिखाते हैं आप वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके पहले वीडियो देखिएगा आप कुशन काफी है मिलेंगे यह आपका होता है इंसाइड केलिवर आपसे यह पुश्च जा रहा है कि यह जो है यह आपका कितने डिगरी पर मुड़ा हुआ है ठेक यह आपका है 45 डिगरी पर इंसाइड केलिवर दोंटांग बाहर की तरफ यह 45 डिगरी पर मुड़ी हुई है कि ट्राइड का आकार किसके द्वारा व्यक्ट किया जाता है तो वह तामरा बिलेड के द्वारा जो हम आपके लिए पिछे बता चुके हैं इस्ट्री रूल की साहता से कम से कम कितनी माप ली जा सकती है तो वह लियाते है पॉइंट फाइब एमेम या एक बटे दो एमेम किसी सर्फेस की फिलेडने और इस्ट्वालने चेक करने के लिए किसका प्रियोग किया जाता है ट्राइस्ट्वार कुश्य नम्मर 17 इस्ट्री रूल होता है डारेक्ट रीडिंग मेजरिंग मेजरिंग इस्टुमेंड जो ह आपके लिए पहले में करा चुके हैं हमारा जो केलिवर होता है वह हमारा अप्रतेक्षमापी होता है और यह हमारा इन्डारेक्ट यह हमारा डारेक्ट मिजर्मेंट टूल है वो हमारा इन्डारेक्ट है इसके हमारा डारेक्ट मिजर्मेंट टूल है और कैलिवर हमारा इन्डारेक्ट मिजर्मेंट टूल है कुश्यन No.18, खाँचे की चोड़ाई मापने के लिए किस कैलिवर का प्रियोख क्या जाता है? कि किस पर कारखाने का सारा उत्वादन निर्वर करता है? माप पर. अगर आपकी मेजर्मेंट माप सही होगी, तो आपके कारखाने जोग अच्छे से बन के जाएंगे. दुरगटना से बचने का अच्छा तरीका है जोग मशीन और कार के इस्थान से सम्मंद सुरच्छा नियमों का पालन करना इसी लिए यह चेप्टर आपके लिए बताया रहा है सुरच्छा और मिजर्मेंट से यह कुछ आपके लिए अब्जेक्टिव कुसंते जो आपकी पर नए आयो और चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें करें पेल आइक नोटिफिकेशन आपके मुआल पर हमारी वीडियो का आ सके आए मिलते हम आपसे नेस्ट वीडियो में ओक्यों आवे थैंक्यू